दुनिया क्या सोचती है? उन्हें सोचने दो. आप अपने इरादे में मजबूत रहो, दुनिया गिन तुम्हारी कदमों में होगी. एक शमय में एक ही काम करो, और पूरी निष्टा और लगन से करो, बागी सब कुछ भुला दो. मश्तिष की सक्तियां सूरी के केड़ों के शमान है, जब वो केंद्रित होती हैं, चमक उठती हैं, जो कुछ भी तुमको कमजोर बनाता है, शारीरिक, बौधिक, या मान्सिक, उसे जहर की तरह त्याग दो. सक्ति जीवन है, निरबलता मिर्त्यु है, बिष्टार जीवन है, संकुचन मिर्त्यु है, फ्रेम जीवन है, द्वेश मिर्त्यु है, जितना कठिन संघर्स होगा, जीत उतनी ही शांदार होगी. तुम्हें भीतर से जागना होगा, कोई तुम्हें सच्चा ग्यार नहीं दे सकता, तुम्हारी आत्मा से बड़ा कोई सिक्षक नहीं है, जब तक जीवन हो टिखते रहो, क्योंकि अनभावी शब से स्ट्रेश्ट सिक्षक है, जो अगनी हमें गर्मी देती है, हमें नश्ट करना, उठो, चागो, और तब तक नहीं डुको, जब तक लक्ष ना पात, किशे जिन, जब आपके सामने कोई शमश्या ना आए, आप सुनिश्चित हो तकते हैं, कि आप गरत मार पर चल रहा है, सोतंत्र होने का शाहश करो, जहां तक तुम्हारे बिचार जाते हैं, वहां तक जाने का शाहश करो, और उन्हें अपने जीवन में उतारने का शाहश करो, आसान नहीं है उस सक्ष को समझना, जो जानता सब कुछ हो, पर खामोस रहे हर वाक्त, तुम्हें कोई पढ़ा नहीं शकता, कोई आध्धात्मिक नहीं बना शकता, तुमको सब कुछ, खुद अंदर से सीकना है, पोले और तुम्हारी मदद नहीं कर सकता अपनी मदद स्वाइं करू आप ही कुद के सबसे अच्छे मित्र हैं और सबसे बड़ी दुस्मन ही शबी को मरना है सजल भी मरेंगे और धूरजन भी मरेंगे गरीब भी मरेंगे और अमीर भी मरेंगे इसलिए निश्ख कपट होकर जीवन जीए भगवान किशी को कव याद आते हैं धर्मात्मा को हर समय पापी को मृत्यू के शमय चोर को पकड़े जाने पर गरीब को भूख लगने पर धनी को बीमार हो जाने पर कंजूश के पैसे खो जाने पर किशान को बर्सा नहीं होने पर मुशाफिर को ट्रेन छूट जाने पर ब्याबारी को नुक्षान हो जाने पर बिद्धार्थी को परिच्छा फल के सिमय रायद मुटिकी को चुनाव हार जाने पर और अफशर को रिश्वत लेने लेते समय पकड़ी गाने पर जिन्दगी में ऐसा कुछ करो कि काम दोनों का चलता रहे आधिया भी पलकु रहे और दिया भी चलता रहे